Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज का हमारा टॉपिक है setting and management of fresh water aquarium. इसमें सिनॉप्सिस में हम लिखते हैं इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन, फिर जो जो चीज़ हमें Aquarium के लिए जिसकी नीड होती है वो, तो उसमें हम लिखते हैं लिखते हैं aquarium tank, decorative setting of aquarium, फिर aquatic plants, aquarium fishes, maintenance of aquarium, फिर lighting, heating, aeration, filtration, water quality management, feeding, conclusion and reference. तो इंट्रोडक्शन में लिखते हैं रंग बिरंगी मछलियों को पालने का आकर्षक प्राचीन काल से ही मनुष्यों को लुभा रहा है। प्रकृति की इन ऑर्नामेंटल फिशेस को रखने तथा पालने की परंपरा हजारों वर्ष पुरानी है। सर्वप्रथम चाइना में गोल्ड फिश को पाला गया, जिसे कांच के बर्तनों में रखा जाता था। इन फिशेस को पालने पालने हेतु हनी गोसेस में सर्वप्रथम किया। इंडिया में इसकी शुरुआत सन 1951 में बम्बई में तारापुर Aquarium के निर्माण से हुई। आज वर्ल्ड में कलर्ड फिश का व्यापार एक अरब डॉलर से अधिक का हो गया है। कलर्ड फिश का पालन पोषण एक शौक बन गया है। इसकी डेफिनेशन हम देखते हैं, Aquarium एक ऐसा मॉडल है जो फ्रेश वाटर या मैराइन वाटर इकोसिस्टम को बनाता है। सेकंड डेफिनेशन है, ऐसे पात्र को जिसमें प्रकृति का अनुकरण करते हुए एक्वाटिक प्लांट्स, स्टोन्स, कंकड़ एवं अन्य आर्टिफिशियल ऑर्नामेंट सामान रखकर एक्वाटिक एनिमल का रखा को रखा जाता है, जलशाला या Aquarium कहते हैं। थर्ड है, निर्माण हेतु Aquarium की के लिए ऑर्नामेंट्स जो ज़रूरत की चीज़ें होती है Aquarium बनाने के लिए वो, तो इसमें आता है aquarium tank, tank cover, aerator, filter, decorative lighting, heater, hand net, test kit, fish feed, aquatic plants, fishes, thermometer. Aquatic tanks एवं उसका ढक्कन। Aquarium टैंक का निर्माण आयरन या एल्यूमिनियम के फ्रेम पर कांच की पट्टियों को बाइटोमिन से जोड़कर किया जाता है। वर्तमान में केवल कांच की पट्टियों को ही सिलिकॉन रबर से जोड़कर Aquarium टैंक का निर्माण किया जाता है। टैंक सामान्यतः आयताकार होते हैं और उनके आकार प्रकार अलग अलग होते हैं हो सकते हैं और टैंक की फिशेस धारणा की क्षमता सरफेस एरिया पर निर्भर करती है। सामान्यतः टू से फाइव सेंटीमीटर की फिशेस के लिए पचास वर्ग सेंटीमीटर सरफेस एरिया की आवश्यकता होती है। Aquarium टैंक को ढकने के लिए उसके ऊपर एक कैप की आवश्यकता होती है। यह ढक्कन धूल, मिट्टी, गंदगी को अंदर आने से रोकता है, फिशेस को बाहर नहीं निकलने देता। ढक्कन का भीतरी भाग सफ़ेद होना चाहिए जिससे लाइट परावर्तित हो सके। डेकोरेटिव्स, Aquarium को सुंदर बनाने के लिए, फिशेस को नेचुरल एनवायरनमेंट देने के लिए टैंक्स को विभिन्न चीज़ों जैसे बजरी, कंकड़ों, पत्थरों, खिलौनों एवं आर्टिफिशियल प्लांट्स की सहायता से सजाया जाता है। टैंक्स की तली पर बजरी की लेयर बिछाई जाती है या फिल्टर का कार्य करती है तथा एक्वाटिक प्लांट्स की ग्रोथ के लिए एक माध्यम का कार्य करती है। आजकल कृत्रिम सजावटी सामान ही मिलते हैं। प्लास्टिक का सामान यूज़ किया जाता है जिसका अच्छा स्तर होना चाहिए। लाइटिंग, हीटर, थर्मामीटर, aquarium का समुचित प्रदीपन न केवल सौंदर्य की दृष्टि से महत्वपूर्ण होता है, अपितु यह फ़िश तथा एक्वाटिक प्लांट्स की ग्रोथ के लिए भी आवश्यक होता है। इसलिए लाइट की व्यवस्था की जाती है। सामान्यतः एक वर्ग फुट वाटर सरफेस के लिए चालीस वाट के सामान्य बल्ब या दस वाट की ट्यूबलाइट की आवश्यकता होती है। वाटर के टेम्परेचर को एक समान बनाया जा जाता है। ठंड के दिनों में टेम्परेचर को बनाए रखने के लिए हीटर की आवश्यकता होती है तथा फिशेस के लिए ताप ट्वेंटी डिग्री से थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रखा जाता है, जिसे मापने के लिए थर्मामीटर की आवश्यकता होती है। एरिएटर वाटर में डिज़ोल्व वाटर की मात्रा को बनाए रखने के लिए एरिएटर की के रूप में एयर पंप का यूज़ किया जाता है। एरिएटर को रबर की नलियों द्वारा एरिएटर पर फ़िल्टर प्रणाली या खिलौने से जोड़ देते हैं। एरिएटर की सहायता से वाटर को हिलाने के साथ साथ बुलबुले भी उत्पन्न किए जाते हैं, जो वाटर में डिज़ोल्व वाटर की मात्रा बढ़ती जाती है। फ़िल्टर फ़िल्टर का यूज़ क्या होता है? फिशेस के उपापचय क्रिया के कारण उत्पन्न हुए नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ का निष्कासन आवश्यक होता है। अतः इन हानिकारक पदार्थों को दूर करने के लिए वाटर को फ़िल्टर करना आवश्यक होता है। इस कार्य के लिए विभिन्न फ़िल्टर का यूज़ किया जाता है। यह बजरी के नीचे रखने वाला फोम या पावर फ़िल्टर के रूप में हो सकते हैं। Hand net and test kit. Fishes को समय समय पर निकालने तथा साफ़ सफ़ाई के लिए हैंड नेट की आवश्यकता होती है। टेस्ट किट से वाटर तथा फिशेस का टेस्ट किया जाता है। संभरण या फीडिंग। फिशेस को प्राकृतिक सजीव भोजन के रूप में ट्यूबिफेस, कृमि, डिफनिया, ऑस्पिस, मच्छर के लार्वा, काइनोडोमस लार्वा एक्स्ट्रा दिए जा सकते हैं। नेचुरल फ़ूड के अलावा कई कृत्रिम आहार के भी उपलब्ध है, जो कि पाउडर, दाने, गोली, पपड़ी के रूप में होते हैं। भोजन दिन में तीन बार दे सकते हैं। फ़िश को सामान्यतः ग्रोथ एवं प्रोडक्शन के लिए समुचित फीडिंग की आवश्यकता होती है। संचुत संतुलित आहार की कमी से फिशेस की ग्रोथ प्रभावित होती है। वे अनेक बीमारी से ग्रस्त हो जाती हैं तथा इनके लिए फिशेस को प्राकृतिक सजीव भोजन उपरोक्त अनुसार देते हैं। एच है एक्वाटिक प्लांट्स, मतलब पानी वाले पौधे जो पानी में होते हैं। एक्वा aquarium को सजाने के लिए पीछे की दीवार के साथ तेज़ी से बढ़ने वाले एक्वाटिक प्लांट्स लगाए जाते हैं, जैसे वेल्शीरिया, सैगिटिया एंड जो इतने सारे जो अदर लिखे हैं, सो प्राकृतिक रूप से सुंदर दिखाई देते हैं। इसमें Echinoderms, hydrophila. Setting of aquarium. Aquarium setting के लिए टैंक को लोहे के स्टैंड, दीवार में जगह बनाकर या किसी उपयुक्त ऊंचाई की मेज पर रखना चाहिए। रखने का स्थल समतल होना चाहिए, मतलब बराबर होना चाहिए और आवश्यकता अनुसार टैंक के नीचे दस मिलीमीटर मोटी थर्मोकोल की शीट रखी जा सकती है। टैंक रखने के स्थान पर सनलाइट सीधे नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि अगर सनलाइट सीधे पड़ेगा तो कांच से टकरा के वो कांच बहुत तेज़ी से गर्म हो जाएगा और उसको पानी गर्म होने के साथ फिश भी डेथ हो जाएगी।
अधिक धूप aquarium का ताप बढ़ाती है और एल्गीज की ग्रोथ को बढ़ाती है। टैंक रखने के बाद टैंक के तल पर फ़िल्टर पेपर रखकर ऊपर से बजरी की सेवन से एट सेंटीमीटर मोटी परत जमा देते हैं। सजावटी सामान तथा एरिएशन पत्थर को यथास्थान व्यवस्थित करने के बाद टैंक को जल से भरते हैं। टैंक भरने के लिए कुएँ तथा नल से पानी, नल के पीने वाले जल का यूज़ किया जाता है। यदि जल क्लोरीन युक्त है तो उसी को एरिडे एरिएशन कर देना चाहिए, जिससे क्लोरीन दूर हो जाती है। पहले टैंक का तीन चौथाई भाग जल से भरकर पौधे लगा देते हैं, फिर इसके बाद टैंक पूरा भर भर कर ढक्कन से ढककर रख चौबीस घंटे एरिएशन करते हैं। एरिएशन के समय फ़िल्टर चालू कर देते हैं तथा चौबीस घंटे में टैंक में फिशेस छोड़ देते हैं। Aquarium फिशेस, aquarium में रखी जाने वाली फिशेस को दो भागों में बांटा जाता है, विविपेरस एंड ओविपेरस। विविपेरस क्या होती हैं? बच्चे देने वाली, मतलब जो फ़िश बच्चे को बच्चे को को जन्म देती हैं, और ओविपेरस जो एग्स को देती हैं। तो ये एग्स को देने वाली ये फिशेस हैं सारी। इसमें आप widow, tetra, discus, angel fish ये सारी आ जाएंगी। में ये आ जाएंगी guppy fish, black molly, sword, platy. अब मेंटेनेंस ऑफ aquarium. Aquarium के मेंटेनेंस के लिए निम्न क्रियाओं का नियमित निष्पादन आवश्यक है। Lighting, heating, aeration, filter, water quality management, feeding. Water quality का मैनेजमेंट कैसे करेंगे ये यहाँ पे। वाटर फिशेज की प्राथमिक आवश्यकता जल के फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज़ को बनाए रखना अत्यंत आवश्यक होता है। निम्नलिखित प्रा प्राचलों द्वारा समय पर परीक्षण करके व्यवस्थित रखना जलशाला के सामान्य संचालन के लिए अनिवार्य होता है। टेम्परेचर, aquarium में वाटर का टेम्परेचर 22 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। जल में होने वाला two to three degree centigrade से अधिक का ताप परिवर्तन मछलियों के लिए नुकसानदायक होता है और यदि टेम्परेचर परिवर्तन अचानक हो जाता है तो यह घातक होता है। ताप कम होने पर फिश की क्रियाशीलता, भूख, प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, विभिन्न संक्रमण हो जाता है। ऐसे समय तपक का उपयोग करना चाहिए। गर्मियों के ताप बढ़ने पर वातन द्वारा ताप कम किया जा सकता है। क्लोरीन सेकंड है, aquarium के लिए प्रायः पीने वाले वाटर का यूज़ किया जाता है, जिसमें क्लोरीन होती है जो मछलियों के लिए घातक होती है। जल में उपस्थित क्लोरीन दूर करने के लिए चौबीस से अड़तालीस घंटे तक रख रहने दीजिए। फिर सोडियम सल्फेट की कुछ बूंदें जल में डालकर मिलाए मिलाकर क्लोरीन की दूर कर देना चाहिए। फिर रेफ्रिजरेशन, इस मेथड में फिशेस एवं आइस को एक बंद कंटेनर में। थर्ड पॉइंट है पीएच ऑफ वाटर। अधिकांश मछलियाँ six to eight to seven to two pH में रहना पसंद करती हैं। बच्चे देने वाली मछली हल्के क्षारीय माध्यम में रहना पसंद करती हैं।
अम्लीय बनने के लिए मॉस पीट को जल में भिगोकर उसे रस जल में डालें और थोड़ी अम्लीयता बढ़ेगी। क्षारीयता सोडम, सोडियम बाइकार्बोनेट डाल दें। Hardness of water, hardness of water को दूर करने के लिए आश्रित जल तथा वर्षा का जल यूज़ किया जाता है। ये aquarium का डायग्राम है। इसमें देखिए, ये जो पाइप है ये एरिएटर जो दर्शाता है, ये एक्वाटिक प्लांट्स हो गए, ये फ़िश हो गई। और यहाँ पे फ़िल्टर पेपर रख देते हैं हम, यहाँ से हम वो डालते हैं फीड के लिए, जो उसके लिए खाना होता है। और इसको हम साफ़ सफाई करते रहते हैं। ये एकदम कांच का बना हुआ लेयर होती है, ये पानी भरा है इसमें यहाँ तक। ये कंक्लूज़न आपको लिख के दिखाना और रेफरेंस ये लिखा हुआ है, unified zoology book third year J K Awasthi. Thank you for watching and like, comment, share and subscribe.